नमस्ते दोस्तों, आरोही के चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत है। तो आ गई हूँ मैं लेकर के होली स्पेशल, शादी स्पेशल, पार्टी स्पेशल बूंदी के रायते, वो भी छह तरीके के। तो यहाँ पे हम लोग सीखेंगे छह तरीके के बूंदी के रायते बनाना और अलग-अलग इनका टेस्ट है, तीखे हैं, चटपटे हैं, मीठे भी हैं। चलिए देखते हैं इनको कैसे कैसे बनाएंगे। तो देखिए, अभी हाल में हमने एक वीडियो अपलोड किया था पानी वाले बड़े का, तो उसमें अच्छे से बताया है कि बेसन को किस तरह से फेंटना है बड़ों के लिए, तो उसी तरह बूंदी को भी फेंटना है। यहाँ पे भी मैं बताऊंगी आप लोगों को। अगर इस वीडियो में नहीं समझ में आता तो बूंदी के वीडियो बनाए हैं हमने पहले, उस वीडियो को भी मैं यहाँ पे लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, उसका आप चेक कर लेना। तो देखिए, यहाँ पे बेसन लेना है, कितना आपको बनाना है वो आपके ऊपर है। एक कप मैंने बेसन लिया, इन्हें छन्नी से छानना ज़रूरी है। छानने के बाद ज़रा ज़रा सा ही पानी डालेंगे, इकट्ठा पानी नहीं डालेंगे। हमने पहले ही घोल करके, क्योंकि इनको फेंटना थोड़ा सा टाइम लगता है फेंटने में, तो अच्छे से मैंने फेंट करके रख लिया है। इतना ही पतला जो है हमको रखना है। अब हम चलिए इसको एक कटोरी में पानी लेते हैं, उसमें चेक करते हैं। अगर ये ऊपर आते हैं ना तो समझ जाइए कि आपकी बूंदी के लिए ये पेस्ट जो है वो तैयार है। तो देखो यहाँ पे हम लोग डालेंगे पानी में, ये देखिए एकदम अच्छे से ही ऊपर आ रहा है, नीचे नहीं जा रहा है। अब ये तैयार है, इतना ही पतला रखना है। अब चलो हम इनको छानते हैं। तो छानने के लिए देखिए, आपके घर में अगर झारा नहीं है, मेरे पास भी नहीं है, तो हम लोग कैसे करेंगे इसको। तो इस तरह से छन्नी हमारे घर में ज़रूर होती है, पलटे भी इस तरह से ज़रूर होते हैं। तो आपको किस में छानना है वो आपके ऊपर है। मैं पलटे में छानूंगी क्योंकि मुझे जो बूंदी है थोड़ी सी बड़ी चाहिए। ये छन्नी का जो छेद है ना थोड़ा सा छोटा है, तो पलटे में मैं छानूंगी, आप छन्नी में भी छान सकते हैं। अब हम गैस पे रखेंगे कढ़ाई, उसमें डाल देंगे तेल। तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए, खूब अच्छे से गर्म होना चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा एक बूंदी हम लोग डाल के चेक करते हैं कि तेल हमारा हुआ है कि नहीं। ये देखो बूंदी पूरी पूरी तरह से ऊपर आ रही है, तो समझ जाइए कि ये तेल भी हमारा हो गया है और हमारा बूंदी का पेस्ट भी मज़ेदार बना है, अच्छा बना है। यानी कि ये देखो, देख करके इतना अच्छा लगता है मुझे ना, मन हो रहा था ढेर सारा बूंदी छानूं, बहुत मज़ा आता है इसे खा छानने में बूंदी को। ये देखो बस सिंपल सा आपको ना इसके ऊपर आपको पेस्ट को गिराना है बेसन का, आराम से आपकी बूंदी छन जाएगी। लेकिन देखिए शुरू में गैस को आपको फुल आंच पे रखनी है। जब आप बूंदी को डाल रहे हो, पेस्ट को डाल रहे हो, उसके बाद आप गैस को स्लो कर देना, अच्छे से सिकने देना आराम से, तभी अंदर तक सिकेंगे। ठीक है, कहीं कहीं हम लोग शादी ब्याह में खाते हैं तो कहीं कहीं वो बूंदी ना कच्ची होती है, एकदम वाइट वाइट दिखती है और उस एकदम अच्छा नहीं लगता वो।
इस तरह से एकदम अच्छे से कलर आ जाए तब हम बूंदी को निकाल लेंगे। यहाँ पे देखिए हमने सारे बूंदी फ्राई कर लिया है। आपको बेसन में कोई कलर चाहिए तो वो डाल सकते हैं, हल्दी भी डाल सकते हैं, मैंने कुछ भी नहीं डाला है। अब हम तेल जो एक्स्ट्रा था उसे रख दिए हैं निकाल करके। यहाँ एक चटनी तैयार करेंगे, अपने रायते बनाएंगे यहाँ पे। तो तेल में हमने डाला है सौंफ, उसके बाद हम लोग डालेंगे जीरा, ठीक है, सौंफ जीरा डालेंगे। उसके बाद हम लोग डालेंगे यहाँ पे मंगरेला। इस चटनी में ये चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है। इमली की चटनी हम लोग बनाते हैं तो सौंफ नहीं है, मंगरेला नहीं है तो कोई बात नहीं है, है तो ज़रूर डालिएगा, नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप सिंपल जीरा डाल के मिर्ची डाल के बना सकते हो। अब हम यहाँ पे मोटी दरदरी कुटी कुटी डालेंगे मिर्ची। आप पाउडर भी डाल सकते हो, लेकिन थोड़ा सा मिर्ची दिखता है इसमें तो थोड़ी और दिखने में अच्छी लगती है चटनी। अब हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ी सी हल्दी ताकि हमारी चटनी में अच्छे से कलर आए। उसके बाद हम इमली का घोल के रखे हैं पानी, वो डाल देंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा नमक डालेंगे और यहाँ पे हम गुड़ डाले हैं, तो आप चीनी ले सकते हैं, लेकिन मैंने गुड़ लिया है। इसी तरह से देखिए इतना ही पतला हमें रखना है चटनी, बहुत गाढ़ी नहीं बनानी है। ये बन के तैयार हो गए हैं। अब चलिए हम बूंदी डालेंगे। बूंदी डाल करके अब हम गैस को बंद कर देंगे और इनको साइड में रख देंगे। ये आराम से पूरे फूल जाएंगे बिना टेंशन के, क्योंकि हमने बेसन इसका बहुत अच्छे से तैयार किया था, कोई टेंशन नहीं है। अब चलिए अपना बाकी के रायते बनाते हैं। तो यहाँ पे अब हम लेंगे सिंपल सा नमक। किसी किसी को इस तरह से भी बूंदी पसंद होती है। अलग-अलग आप लोगों ने शादी ब्याह में अलग-अलग तरीके से बूंदी खाई होगी, लेकिन ये मीठी वाली जो हमने बनाई ना, वो आप लोग कभी नहीं खाए होंगे। कहीं मुझे तो लगता है कि ये आप लोग नहीं खाए होंगे, अगर खाए हैं तो भी बहुत अच्छी बात है। सिंपल दही डालेंगे, नमक अच्छे से मिक्स कर देंगे, दही थोड़ी सी पतली रखेंगे, अच्छे से फेंट लेंगे दही को, बहुत गाढ़ी दही नहीं रखेंगे, जैसे कि आपको दिख रहा है वीडियो में, उतना ही पतला दही को रखना है। अच्छे से मिक्स करके बूंदी को एक साइड में रख दीजिए। नो टेंशन, आपकी बूंदी अच्छे से फूल जाएगी, सोख कर जाएगी, टेंशन नहीं लीजिए, क्योंकि हम लोगों ने बूंदी इतनी अच्छे से तैयार जो किया है। अब हम एक और बनाते हैं रायता। यहाँ पे सिंपल चीनी लिया है, किसी किसी को ये टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है। दही को मिक्स करना है, बूंदी को डाल देना है और इन्हें भी साइड में रख देना है। इसी इसी तरह से करते जाएंगे। चीनी को थोड़ा सा घोल देंगे आराम से, जब तक बूंदी सोख करेगी तो भी चीनी घुल जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छे से मैं ज़रा ज़रा सा बना रही हूँ, आपको कितना बनाना है आप बना सकते हैं।
मैं अपनी बाकी की बूंदी जो है उसे बचा के रखूँगी होली के दिन के लिए, ठीक है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाँ, एक बात और, बूंदी को ना अच्छे से छान के इसे स्टोर करके ना एक महीने तक रख सकते हो। इससे सब्जी भी बनती है, मैं बताऊंगी किसी और दिन। अब हम यहाँ पे लिए हैं चीनी, चाट मसाला। यहाँ पे चाट मसाले में मैंने घर का काला नमक और भुना हुआ जीरा लिए हैं, सिंपल नमक लिए हैं और चीनी लिए हैं। इसे मिक्स करके चीनी के साथ किसी किसी को काला नमक और जीरा बहुत पसंद होता है, तो इस तरह से भी हम लोग बना लेंगे। आप लोग बताना कमेंट में कि अगर बनाइएगा तो ज़रूर बताइएगा कि कौन सा फ्लेवर आप लोग को ज़्यादा अच्छा लगा। मैं भी बताती हूँ वीडियो के एंड में कि मुझे कौन सा अच्छा लगता है ज़्यादा। इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे, जैसे कि मैंने सारे, अ, रायते को हम लोग तैयार किए, इन्हें भी साइड में रख देंगे। उसके बाद हम लेते हैं यहाँ पे सिंपल नमक और काला नमक और भुना हुआ जीरा। इनमें भी दही मिक्स करेंगे क्योंकि किसी किसी को चीनी पसंद नहीं होती है, लेकिन काला नमक और भुना जीरा पसंद होता है, इसीलिए हम यहाँ पे अलग-अलग आप लोगों को बता रहे हैं। आगे भी और चटपटे बनाएंगे, उनमें चाहें तो आप मिर्ची डाल सकती हैं, बच्चों को दे रही हैं तो मिर्ची ना डालें। अब चलिए यहाँ पे बना लेते हैं पानी वाली बूंदी। तो इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, पुदीना पाउडर, आपके पास फ्रेश है तो फ्रेश ले लीजिएगा। यहाँ पे हम डालेंगे काला नमक और भुना हुआ जीरा, और यहाँ पे हम डालेंगे चाट मसाला, सिंपल नमक लेंगे, सादा नमक, खटाई मैंने लिया है और नींबू का रस लिया है। खट्टा आप अपने हिसाब से चटपटा कर सकती हैं, कितना खट्टा आपको पसंद है। और पानी डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे बूंदी डाल करके। और उसके बाद यहाँ पे मैं डालूंगी रेड मिर्ची, हरी मिर्ची भर भर के इसमें। ये पानी इसका बहुत अच्छा लगता है पीने में, बहुत अच्छे हैं, अपने आप में हर एक रायते का टेस्ट बहुत अच्छा है, तो आप ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ पे उम्मीद करती हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, होली स्पेशल रेसिपी है और इस वीडियो पर लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you so much, मिलती हूँ अगली वीडियो में।